ओके गाइज, तो चलिए कुछ इस तरह का ट्रेंडिंग सा status video kaise बनाना है आपको जो है स्टेप बाय स्टेप बहुत ही आसानी से सिखाने वाला हूं। तो यहाँ पे चलिए जो है काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है अपने मोबाइल पे और यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर देना है, क्रिएट न्यू पर क्लिक करना है और एस्पेक्ट रेशियो नौ बाई सोलह पे क्लिक करके क्रिएट कर देना है। अब यहाँ पे आपका जो है मीडिया ब्राउज़र ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले एक यहाँ पे ब्लैक कलर का इमेज ले लेते हैं और इस इमेज को किनारे से खींच के बड़ा कर देना है, जितना बड़ा आपको status video बनाना है। अब राइट साइड ऊपर में क्रॉस पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आपको वीडियो में जो है कर्सर को स्टार्टिंग पे रखेंगे, लेयर पे जाएंगे और मीडिया पे जाएंगे और यहाँ पे एक फ़ोटो जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, पीएनजी फ़ोटो, ठीक है। तो सारा लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वीडियो को ध्यान से देखिए। कुछ फ़ोटो को कुछ इस तरह से एडजस्ट कर लेना है, एडजस्ट करके इस फोटो को थोड़ा सा जो है नीचे की तरफ जो है लगा देना है और इसको फोटो को लेयर को भी पूरा जो है बढ़ा देना है। अब यहाँ पे जो है हम लोग इस फोटो पर क्लिक करेंगे और लेफ्ट साइड में जो है थ्री डॉट पे जाएंगे और इसको डुप्लीकेट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे और एक फ़ोटो का लेयर बन जाएगा। तो इस फोटो को थोड़ा सा हम लोग क्रॉप करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जिस तरह से मैं जो है यहाँ पे क्रॉपिंग के ऑप्शन पे जाना है और इस फोटो को थोड़ा सा जो है हल्का सा क्रॉप कर लेना है, ठीक है। कुछ इस तरह से जो है जहाँ तक जो है ये है फ़ोटो को थोड़ा सा क्रॉप कर लेना है और यहाँ पे मास्क इनेबल कर देंगे और इसमें जो है फीदर को हम लोग थोड़ा सा इसको बढ़ा देंगे। फीदर को लगभग जो है आपको थर्टी फाइव कर देना है और इस तरह से ये फ़ोटो कुछ इस तरह से हो जाएगा। अब इस फोटो को थोड़ा सा हम लोग ऊपर की तरफ ले जाएंगे, ठीक है। फर्स्ट फोटो के ऊपर में ले जाएंगे, ऊपर की तरफ में इस तरह से रख देना है। थोड़ा सा जूम करके कुछ अच्छा से इस तरह से अपने हिसाब से जो है आपको एडजस्ट कर लेना है और इस तरह से एडजस्ट करके यहाँ पे हम लोग लगाएंगे, ठीक है। आपको थोड़ा ध्यान से इसको करना है, ठीक है। और यहाँ पे थ्री डॉट पे जाएंगे और इसको सेंड टू बैक कर देंगे तो ये जो है एक फ़ोटो के पीछे के लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे आपको करना है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे जो ऊपर में फ़ोटो लगा हुआ है, ठीक है, उस पर क्लिक करेंगे, यानी कि हमारा जो सेकेंड लेयर है उस पर क्लिक करेंगे और इसका जो है यहाँ पे राइट साइड में हम लोग एक ऑप्शन मिलेगा अल्फ़ा, इसका ओपेसिटी को जो है फिफ्टी कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से ये हो जाएगा। और अब जो नीचे की तरफ जो फोटो है, जो नीचे में फ़ोटो लगा है, यानी वो जो फर्स्ट लेयर का फोटो है उस पर क्लिक करेंगे हम लोग, ठीक है। फर्स्ट लेयर पे क्लिक करना है, मतलब जो नीचे जो लगा हुआ है फोटो, तो उस पर जो है क्लिक करके इसका हम लोग का जो है फिल्टर को थोड़ा सा चेंज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इस पर क्लिक करने के बाद राइट साइड में ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे हम लोग को देखना है फिल्टर वाला और यहाँ पे हम लोग को जाना है विविड ऑप्शन में और यहाँ पे वी जीरो फाइव वाला ऑप्शन यहाँ पे इनेबल कर देना है। अब ऊपर से बैक आ जाना है, ठीक है। अब फिर से हम लोग यहाँ पे लेयर पे जाएंगे, मीडिया पे जाएंगे और एक यहाँ पे जो है ब्लैक शेडो जो है यहाँ पे हम लोग लगाएंगे, इसको ब्लैक शेडो को यहाँ पे ऐड करेंगे। इसका जो है स्प्लिट स्क्रीन करके फुल कर देना है और इसको थोड़ा सा दो अंगुली से जूम करके इसको कुछ इस तरह से लगाना है कि साइड साइड में जो है बॉर्डर में जो है किनारे किनारे थोड़ा ब्लैक इफेक्ट लग जाए, ब्लैक शेडो लग जाए और बीच में जो है फोटो वो सही से दिखे। तो कुछ इस तरह से जो है एडजस्ट कर लेना है। ऊपर से फिर बैक आ जाना है और इसको ब्लैक शेडो पीएनजी को भी पूरे जो है बैकग्राउंड में लगा देना है, ठीक है। अब यहाँ ऊपर से फिर हम लोग बैक आ जाएंगे और फिर से यहाँ पे हम लोग लेयर पे जाएंगे, ठीक है। लेयर पे जाएंगे, मीडिया पे जाएंगे और यहाँ पे हम लोग जो है स्टार इफेक्ट वाला जो है यहाँ पे हम लोग वीडियो लगाएंगे। वीडियो सेलेक्ट करेंगे, ऊपर राइट साइड क्रॉस कर देंगे। यहाँ पे अब जो है मिक्सर के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे स्टार इफेक्ट का साउंड को म्यूट कर देना है और फिर थोड़ा सा जो है इस पर हम लोग थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन करके इसको फुल कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर और आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पे जाना है और सबसे नीचे चले जाना है और ह्यू को जो है यहाँ ऑप्शन को आपको 72 कर देना है, ठीक है। तो फिर ऊपर से थोड़ा बैक आ जाएंगे, ठीक है, इसको बैक आ जाएंगे और यहाँ पे हम लोग ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाएंगे और इसको जो है हम लोग स्क्रीन कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से स्क्रीन कर देंगे तो ये स्टार इफेक्ट जो है हमारे जो है फोटो पर लग जाएगा। फिर ऊपर से बैक आ जाना है, बैक आ जाएंगे हम लोग और यहाँ पे देखिए यहाँ पर बैक आ जाएंगे और अब यहाँ पे फिर से हम लोग लेयर पे जाएंगे, मीडिया पे जाएंगे और यहाँ पे हम लोग को जो है यहाँ पे लगाएंगे हम लोग एक यहाँ पे जो है लाइट इफेक्ट लगाएंगे, ठीक है। तो लाइट इफेक्ट यहाँ पे लगाएंगे। अब इसको जो है फिर से हम लोग थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे की तरफ जाना है, ठीक। और यहाँ पे जो है ब्लेंडिंग वाला ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करेंगे और इसको जो है हम लोग यहाँ पे स्क्रीन कर देंगे। तो ये जो है अब स्क्रीन हो जाएगा। उसके बाद फिर से ऊपर जो है एडजस्टमेंट में जाना है और इसको नीचे ह्यू वाला जो ऑप्शन है इसको लगभग लगभग आपका 55 कर देना है, ठीक है। 55 कर देना है, आप अपने हिसाब से मतलब 50 या 55 कर देना है। इस तरह से अपने साइड जो है अपने हिसाब से इसका कलर को एडजस्ट कर सकते हैं। फिर थोड़ा इसको जो है बड़ा कर लेंगे लाइट इफेक्ट को कुछ इस तरह से और यहाँ पे राइट साइड ऊपर कॉर्नर में जो है कुछ इस तरह से अच्छे से उसको एडजस्ट कर देना है। इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। और यहाँ पे इसको जो है थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और सेंड टू जो है बैक कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको भी कर लेना है, ठीक है। थोड़ा सा अच्छे से इसको एडजस्ट कर लेना है। तो गाइज इतना सारा काम करने के बाद जो है अब यहाँ पे हम लोग लिरिक्स वीडियो ऐड करेंगे। तो लिरिक्स वीडियो का भी जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, सारा मटेरियल डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे चलिए जो है लेयर पे चलते हैं। लेयर पे हम लोग क्लिक करेंगे, मीडिया पे जाएंगे और यहाँ पे जो है लिरिक्स वीडियो ऐड कर लेंगे। यहाँ पे लिरिक्स पे क्लिक करेंगे और राइट साइड जो है कट कर देंगे ऊपर में कॉर्नर में। अब यहाँ पे जो है इसका जो है हम लोग ब्लेंडिंग ऑप्शन को जो है इनेबल करना होगा। ब्लैक बैकग्राउंड को हटाने के लिए यहाँ पे ब्लेंडिंग का ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे हम लोग स्क्रीन कर देंगे। तो यहाँ पे जो है ब्लैक बैकग्राउंड हट जाएगा और इसको जो है लिरिक्स का वीडियो का साइज़ को थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, ठीक है ना। इस तरह से जूम कर लेना है और इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ जो है आपको एडजस्ट कर लेना है अपने हिसाब से। तो कुछ इस तरह से जो है यहाँ पे लिरिक्स वीडियो भी ऐड हो जाएगा। और यहाँ पे जो है इस तरह से आपको भी सारा चीज़ करना है। अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ऊपर से फिर से हम लोग बैक आ जाएंगे, ठीक है, ऊपर से बैक आ जाएंगे, फिर से हम लोग यहाँ पे लेयर पे जाएंगे, मीडिया पे जाएंगे और यहाँ पे जो है हम लोग एक जो है वाइट जो है बॉर्डर यहाँ पे ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन पे जाके इसको फुल स्क्रीन कर देंगे, ठीक है। और ऊपर से फिर से एक बार बैक आ जाना है और थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे हम लोग को ब्लेंडिंग पे जाना है और इसको भी हम लोग स्क्रीन कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे वाइट बॉर्डर जो है लग गया है, ठीक है। तो यहाँ पे लगभग हमारा सारा काम हो गया है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग का जो है पूरा काम हो गया है। अब यहाँ पे करना क्या है कि जो भी लेयर छोटा है तो उसको जो है खींच के पूरा बैकग्राउंड इतना बढ़ा देना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे लाइट इफेक्ट है और भी सारा सबको आपको चेक कर लेना है बारी बारी से, ठीक है। यहाँ पे कि कौन सा लेयर जो है छोटा रह गया है तो उसको पूरा बैकग्राउंड इतना किनारे से खींच के बढ़ा देना है, ठीक है। यहाँ पे एक जो है टूल है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप जब देखेंगे तो यहाँ टाइमलाइन आपका बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सारा जो है लेयर को चेक कर सकते हैं कि सब सही है कि नहीं सही है। अब यहाँ पे जो ये स्टार इफेक्ट वाला वीडियो है इस पर टच करेंगे और ट्रिम टू राइट कर देंगे तो एक्स्ट्रा पार्ट भी जो है इसका कट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा प्ले करके हम लोग देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे प्ले करके आपको देखते हैं, आप यहाँ पे देखिए प्ले करके सुनिए।
तेरी नजर झुके तो शाम ढले।
कमाल का स्टेटस यहाँ पे रेडी हो गया है। अब इसको सेव करने के लिए राइट साइड ऊपर कॉर्नर में जो है केरो का एग्जिट बटन है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको जो है रिजोल्यूशन में फुल एच डी 1080 पिक्सल या एच डी 720 पिक्सल रख सकते हैं और फ्रेम रेट में 60 या 30 रख सकते हैं। और यहाँ पे बिट रेट में जो है आपको जितना ज़्यादा बिट रेट रहेंगे रखेंगे उतना अच्छा क्वालिटी रहेगा, तो एम बी भी बढ़ता है। तो आप अपने हिसाब से 10 से 15 बिट रेट रख के इसको सेव एज वीडियो कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए सेविंग का ऑप्शन आ जाएगा और रेड लाइन यहाँ पे चलना चालू हो जाएगा। जैसे ये रेड लाइन कंप्लीट हो जाएगा तो ये वीडियो आपके फ़ोन के गैलरी में सेव हो जाएगा।